Investments in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing. दोस्तों, yet again Friday and gold silver collapsed. फिर से मंदी देखने मिला फ्राइडे के दिन पे, ग्यारह सौ पैंसठ रुपए का डाउन देखने मिला गोल्ड में, और सिल्वर भी करीब करीब बाईस सौ पॉइंट लुढ़क गया। क्रूड ऑयल में भी साढ़े अढ़ाई सौ से पॉइंट की मंदी देखने मिले। मैं आप लोगों को बार बार बोलता हूँ कि फ्राइडे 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 कैलेंडर पे मार्क कर लीजिए। रिसेंट काफ़ी महीनों से देख रहे हैं कि फ्राइडे पे मोमेंटम थोड़ा बड़ा होता है, एग्रेसिव होता है, आइदर अप साइड में या डाउन साइड पे। तो आप लोगों में से जो लोग मेरे को फॉलो करते हैं लाइव में बोलिए या यूट्यूब पे बोलिए या Telegram Channel पे बोलिए, मैं उनके लिए हमेशा अवेलेबल रहता हूँ, उनको मार्केट इंसाइट्स देने पे, इन्फॉर्म डिसीजन लेने पे। आपने क्या मेरे को फॉलो कर रखा है, नहीं कर रखा है तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए दोस्तों, जो लास्ट वीक का जो हमारे टेक्निकल पैटर्न पे जो बना था, ब्रेकआउट बना था, ब्रेकआउट पे हम लोगों ने एज्यूम किया था कि सेवेंटी फोर थाउजेंड तक जा सकता है। उसके ऊपर ले जाके एक डाइवर्जेंस का फॉर्मेशन अगर कर देता है, लोगों के स्टॉप लॉसेस हंटिंग करवा देता है, जो लोग शॉर्ट्स हैं <clears throat> उन लोगों के पोजीशंस को नए हाइस के ऊपर ब्रीच करवा देता है, वो, वो एक बहुत अच्छा सिनेरियो बनेगा। एक बेरिश डाइवर्जेंस अगर बनता है तो, तो क्या हमें बेरिश डाइवर्जेंस देखने मिला? आइए देखेंगे चार्ट्स पे। बट ये चीज़ समझिए कि कल की जो गिरावट है उसके बहुत सारे मायने हैं टेक्निकल चार्ट्स पे। तो आइए सीधा सीधा चार्ट्स पे चलेंगे। देखिए ये इंटरनेशनल गोल्ड का चार्ट है। एक यहाँ से जो मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रखा है, ये एक ट्रेंड लाइन का तो रेजिस्टेंस लिया ही लिया है। अभी यहाँ पे मेरे पास और कोई सपोर्ट्स नहीं है। Twenty three hundred eighty dollar के करीब एक छोटा सा मैं बोल सकता हूँ कि बहुत ही माइन्यूट सा ये सपोर्ट जोन है, twenty three seventy five to twenty three eighty dollar. But इसके नीचे फिर ये जो इसको जो चीर पर सपोर्ट जोन है वो यहीं कहीं आते हैं तेईस सौ तेईस के नीचे, और उसके नीचे फिर ये बाईस सौ अस्सी नब्बे डॉलर के करीब का। ठीक है, अब हम लोग अगर अपने एमसीएक्स गोल्ड पे आएंगे, इंटरनेशनल गोल्ड तो बेरिश लग ही रहा है, तीन दिन से लगातार गिर रहा है। अभी देखिए एमसीएक्स गोल्ड की जो मैं बात करूंगा, जो मेरे को मन भी था, जो कि मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया, तो यहाँ से ऊपर भी गया, बट जो मेरी इच्छा थी, जो मैं बेरिश डाइवर्जेंस को खोज रहा, क्योंकि जो फॉर्मेशंस बनते हैं ना, फॉर्मेशंस बहुत अच्छे होते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पे आइडेंटिफाई आपको कैसे करना होता है कि बाजार आपको फॉल्स दे रहा है कि फेक दे रहा है, कि बाजार क्या करना चाहता है। ठीक है, इधर देखिए ये प्रीवियस हाइस था ट्वेंटी मई का seventy four thousand four forty two, इस हाई को ब्रेक किया seventy four thousand seven hundred तक लेके गया, बट एक इन्वर्टेड हैमर का फॉर्मेशन हो गया और ये कैंडल रेड बंद हो गया। ये बंद होने का मायने ही था कि ये फॉल्स हो सकता है, क्यों? क्योंकि एमएसीडी और आरएसआई जो थे ओवरबॉट सिनेरियो पे थे and they were not agreeing, ठीक है। यहाँ पे इन्वर्टेड हैमर हुआ, नेक्स्ट डे फिर एक रेड कैंडल बना, इस हाई को क्रॉस नहीं कर पाया, इस हाई के पास जाकर रुके, देखिए 74,442 एंड यहाँ पे 74,538 यहाँ पे रुक गया। दिस वाज द जोन की एक और कॉन्फिडेंस दिया कि एक टॉप पे डबल टॉप बना है, एक हैमर बन गया इन्वर्टेड हैमर। अब इसका लो बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखिए ये जब हुआ, जैसे ही ये चीज़ें हुई, देखिए ये एक बड़ा कैंडल कल का हमें देखने मिला 1165, अ, पॉइंट्स के डाउन के साथ और 8.507 के का वॉल्यूम, वॉल्यूम गजब का वॉल्यूम के साथ ये गिरा है और ऐसा लगता है कि ये कंटिन्यू रहना चाहिए ट्रेंड, ठीक है। अब ये ट्रेंड में मेरे पास जो लेवल्स जो अब आ रहे हैं, देखिए ये लेवल्स को भी इसने बाजार ने ब्रीच कर दिया, ये टॉप ये टॉप, तो हो सकता था कि डाउन ट्रेंड में अगर ये चेंज इन पोलरिटी के हिसाब से सपोर्ट का काम करता तो गोल्ड ने इसको भी ब्रेक कर दिया, ठीक है। अब हमारे पास जो इम्पोर्टेंट प्रोमिनेंट जो सपोर्ट जोन्स आ रहे हैं वो हमारे पास कहीं ये लेवल्स पे देखने मिल रहे हैं, जो कि 70,800 पे। कल का जो हमारे जो इस वीक का जो टारगेट जोन्स था कि अगर गोल्ड लेवल्स तोड़ेगा तो कहाँ तक जाएगा, वो सब हिट किया। ट्रेंड को प्लान हम लोग हमेशा आवरली चार्ट पे करते हैं। आवरली चार्ट आपको एज अ ट्रेडिंग इंस्ट्रूमेंट के हिसाब से कोई भी ट्रेडिंग इंस्ट्रूमेंट में आवरली चार्ट बहुत अच्छा काम करता है। अगर आप डे ट्रेडर है, स्विंग ट्रेडर, देखिए तो देखिए आवरली चार्ट पे ये जो ट्रेंड लाइन ड्रॉ होता है, ट्रेंड लाइन ड्रॉ करिए, keep it simple, keep it very simple. देखिए यहाँ पे ये मैंने दो बनाए थे जो मैं एनालिसिस कर रहा था। यहाँ पे ये फॉल्स ब्रेकआउट हुआ, मैं वेट किया। डेली चार्ट पे मैं वेट कर रहा था कि डेली चार्ट मेरे को यहाँ पे क्या इंडिकेशन देता है। यहाँ पे मैं ये फॉल्स ब्रेकआउट पे मैं ट्रेड किस लिए नहीं लूँगा, क्योंकि मेरा R S I bearish signal दे, एम एस डी और आर एस आई दोनों ही बियरिश सिग्नल दे रहा है। यहाँ पे आप देख लो दोनों ही टॉप पे इस ब्रेकआउट के पास में। आर एस आई तो ऊपर से एकदम से रिवर्स कर रहा है, यहाँ पे आर एस आई तो एग्री ही नहीं कर रहा है इस प्राइस राइज को। तो जब रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स एग्री नहीं कर रहा, ओवरबॉट जोन से वो नीचे की तरफ आ रहा है, तो ये प्राइस सस्टेन करने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। यहाँ पे देखना क्या आता है, अगर रीटेस्ट करता, रीटेस्ट करके वापस ऊपर कैंडल जाके ये हाइस को तोड़ देता तो देन ये आपका स्टॉप लॉस होता लॉन्ग के लिए। बट अभी तो वो चीज, वो सिनेरियो तो आया नहीं, राइट। तो ये इंपॉर्टेंट क्लस्टर्स हमें देखने मिले। तो मैंने ये ड्रॉ करके रखा था, आई वाज वेटिंग। जैसे ही ये नीचे आया आया देखिए जो रीटेस्ट जो मैं आपको बताया अभी, तो वो बियरिश में भी रीटेस्ट एक्टिव होता है। देखिए यहाँ से आया, रीटेस्ट करके ट्रेंड लाइन पे टकराया, टकरा के यहाँ पे डोजी बना, डोजी का लो टूटा। आप आवरली में बोल लीजिए यहाँ पे एक इवनिंग स्टार का फॉर्मेशन भी देखने मिला, ये हुआ। उसके बाद यहाँ तक हम लोगों ने यहीं पे ये जो मैंने देखा था, मैंने अपने प्रीमियम क्लाइंट्स को यहाँ पे बोला था कि you can take a trade. हम लोगों ने पहले इस हाई का स्टॉप लॉस लगाया था and then we trade, and trade के बाद में हमारा ट्रेडिंग चलते रहा और हम लोगों ने कहीं यहाँ पे आके ये प्रॉफिट को एक बार बांध लिया है। फिर अभी हम लोग मंडे को देखेंगे क्या, क्यों, क्योंकि आवरली में आरएसआई आ चुका है पूरा नीचे, अल्टीमेटली डेली वीक हो गया, वीकली वीक हो गया, बट भैया आरएसआई तो नीचे आ चुका है, आवरली चार्ट तो एक बार तो रिवर्सल देगा। वीकली चार्ट पे जो मैं आपको बताना चाह रहा था ना, जो बेयरिश डाइवर्जेंस जो मैं आपको शुरू में बात की थी, मैं पहले आपको वो भी दिखा दूँ बेयरिश डाइवर्जेंस क्यों और किस लिए। तो दिस वाज आई एक्सपेक्टिंग कि ये हाई एक बार टूट जाए और बेयरिश डाइवर्जेंस दोस्तों जब बनता है, अगर एक स्पाइक कैंडल बन जाता है, मतलब प्राइसेस ऊपर जाके सेलर्स ने ग्रिप ले लिया तो वो ज़बरदस्त होता है। हिस्ट्री में प्रीवियस डेटा के एनालिसिस से पता चला है, मैंने देखा है बैक टेस्टिंग पे कि वो ज़्यादा पावरफुल होता है कंपेयर टू एनीथिंग एल्स। तो अब ये बन चुका है, ये थोड़ा ज़्यादा पावरफुल है, गोल्ड में एग्रेसिव लॉन्ग्स की तरफ तो नहीं रहना है। हम जो मैं आपको वन आवर के टाइम फ्रेम पे बता रहा था। देखिए दोस्तों, इसी तरह के लाइव एनालिसिस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल के साथ साथ हमारे Telegram Channel पे भी जुड़ सकते हैं, जहाँ पे मैं आप लोगों के साथ लाइव डेटा शेयर करता हूँ एंड आप लोगों के साथ मैं वहाँ पे मैं लाइव बना रहता हूँ, वहाँ पे आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। और अगर आपको इसके साथ साथ कमोडिटी में एडवाइजरी चाहिए तो मेरे पेड एडवाइजरीज भी हैं, आप उसको भी देख सकते हैं, उसका सारा डिटेल्स मेरे वेबसाइट पे भी दिया हुआ है एंड आप मेरे को डीएम भी कर सकते हैं। तो I can help you also in taking informed decision in a proper and informed manner with a proper risk reward, proper chart setup, जहाँ पे आपको आपका रिस्क पता हो एंड जहाँ पे आप अपने रिस्क को आइडेंटिफाई कर पाओ। तो अभी आवरली चार्ट में ओवरसोल्ड है, तो मैं कुछ मैं वेट करूँगा कि ये थोड़ा सा फिफ्टी के जोन पे आ जाए या थोड़ा ऊपर आ जाए, तो एटलीस्ट कुछ थोड़ा सा बाउंस यहाँ तक और maybe maybe a retest of this zone, तो थोड़ा कुछ बाउंस मिल जाए नेक्स्ट वीक में, तो again it will be a shorting opportunity rather than a buying opportunity. क्यों? क्योंकि हमारे डेली चार्ट बहुत बुरी तरह ख़राब हो चुका है, वीकली चार्ट तो एकदम गंदा चार्ट बना हुआ ही है, तो डेफिनेटली अपॉर्चुनिटी सेल की खोजनी है आवरली चार्ट के हिसाब से। हमारा जो अभी लोअर एंड का जो सपोर्ट जोन आएगा, जो हमारे जो एक्चुअली जो टारगेट्स के फॉर्मेशंस बनेंगे, वो हमें मेरे को लगता है कि कहीं ना कहीं सत्तर हज़ार नौ सौ तक के लिए गोल्ड मूव कर सकता है आने वाले सप्ताह में। तो वो आवरली चार्ट के हिसाब से देखिए, जो भी बाउंस मिलता है रेजिस्टेंस जोन के पास में, ये जोन या ये जोन, यहाँ पे आप अपना पोजीशन बना सकते हैं seventy three thousand four hundred और maybe seventy three thousand six hundred seventy eighty. But आपके जो स्टॉप लॉसेस ये जो आपके रेजिस्टेंस लेवल होंगे वो सेवेंटी फोर थाउजेंड सेवेंटी से लेके सेवेंटी फोर थाउजेंड वन हंड्रेड के होंगे। उसके ऊपर जाए तो फिर मंदी पे नहीं रहना, क्यों? क्योंकि फिर आवरली में हो सकता है ट्रेंड चेंज होता हुआ नजर आए, फिर ये हायर लेवल्स में एक बार वापस जाके फिर से रेजिस्टेंस ब्लॉक करके आए। तो बट अभी ये रेजिस्टेंस जोन गोल्ड के लिए बना हुआ है, राइट।
अब इसके साथ साथ हम लोग सिल्वर पे बात करेंगे। सिल्वर का वीकली चार्ट बहुत जदोजहद के बाद आरएसआई ने बेयरिश सिग्नल दे दिया है, एमएसीडी भी टॉप पे ओवरबॉट है। अब ये सिल्वर के लिए ये जो जोन्स है ना, ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करते हुए आपको नजर आएंगे। और हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट आइडेंटिफाई हो रहा है वो पहला एटी सेवन थाउजेंड का ही हो रहा है। डेली चार्ट पे यही जोन है सिल्वर के लिए जहाँ से ये लास्ट टाइम पे भी घूमा था। यहाँ पे एमएसीडी और आरएसआई ओवर सोल्ड जोन से थे, यहाँ से घूम गए थे, बट यहाँ पे आके टकरा के ये वापस से गिरता नजर आ रहा है। ठीक है, अगर हम लोग एक ट्रेंड लाइन ऐसे ड्रॉ करें तो ये ट्रेंड लाइन को भी सपोर्ट रेजिस्टेंस का काम करे। अब सिल्वर में डेली चार्ट पे अगर हम लोग एक इसके ट्रेंड को बिल्ड करने की कोशिश करें तो मैं अगर यहाँ से ले लेता हूँ ऑन this zone, छोटा ही ले लेता हूँ, चलिए बड़े को तो नहीं लेता हूँ, छोटे को ले लेता हूँ। तो अभी देखिए ये मैंने क्या किया, यहाँ पे सिल्वर में एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, ये पॉइंट, ये पॉइंट और यहाँ से। तो ये जो ट्रेंड लाइन मेरा ड्रॉ हुआ इसके हिसाब से सिल्वर 88,840 के नीचे चलेगा तो 86,990 और उसके नीचे 83,900। तो ये सिल्वर के जोन्स एप्लीकेबल होंगे बेयरिश साइड पे। अब आवरली चार्ट को देखेंगे कि आवरली चार्ट हमें क्या फॉर्मुलेशंस दे रहा है। आवरली चार्ट पे डेफिनेटली एक बड़े फॉल के बाद में 94,000 से 89,000, 5,000 फॉल के बाद में आवरली चार्ट में देखिए एमएसीडी और आरएसआई पूरा का पूरा ही ओवरसोल्ड जोन पे है एंड यहाँ से क्या कर रहा है, एक रिवर्सल के लिए संकेत दे रहा है। तो मैं ये रिवर्सल्स में, मैं चूंकि मेरा हाई टाइम फ्रेम खराब है, मैं आवरली चार्ट पे देखूंगा कि मेरे लिए इंपॉर्टेंट जोन्स कहाँ कहाँ है। मैं जोन्स को मार्क करूँगा। तो जैसे देखिए ये जो जोन था, ये, ये कंजेशन जो थी यहीं पे आके रुका है। अब मेरे लिए इंपॉर्टेंट क्लस्टर्स ऑफ इवेंट्स कहाँ कहाँ हो गए, ये जो, ये जो देखिए मैं आपके सामने सामने मार्क कर रहा हूँ, आप लोग भी साथ में मार्क करके सीखिए। ये कंजेशन जोन, ये कंजेशन जोन, ये दोनों ही रेजिस्टेंस के लिए है। अब अगर सिल्वर कहीं पे भी बाउंस देता है तो it can be somewhere between these zones. ये बड़ा जोन है, ये बड़ा फॉल आया था, बड़ा जोन है, तो यहाँ से कहीं पे भी 91,000 तक के लिए भी कहीं बाउंस दे सकता है। तो ये बाउंस को देखना है, ये बाउंस को अगर यहाँ कहीं जाके यहाँ पे कहीं से कोई इवनिंग स्टार, कोई डोजी कुछ बना देता है और आरएसआई और एमएसीडी टॉप पे आके ओवरबॉट सिग्नल पे आके फिर से रिवर्स करते हैं, तो then you can opt for a bearish strategy using this zone as a resistance zone 91,400 500। अगर यहाँ पे आके कहीं रिवर्सल करता है तो कोई डोजी, कोई रिवर्सल, अगर आपने रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न नहीं देखा है तो मैं कुछ नाम बता देता हूँ। Doji, hammer, evening star, spinning top, hanging man, Dark cloud cover, three black crow in a row, तो ये सारे पैटर्न्स बेरिश के हैं। तो ये सारे चीज़ को ध्यान रखिए। Hammer, inverted hammer, shooting star, ये सारे रिवर्सल पैटर्न्स है, लॉन्ग लेग डोजी, ये सारे को ध्यान पे दीजिए। एंड अगर ऐसा फॉर्मेशन बनता है तो डेफिनेटली ये अगर इसको ब्रीच नहीं कर पाता तो यहाँ के स्टॉप लॉसेस के साथ फिर से एक मंदी का दौर चालू होगा, डेली और वीकली ट्रेड को कंटिन्यू करता हुआ नजर आएगा गोल्ड और सिल्वर। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो hit the thumbs up button and इसी तरह से बने रहिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को भी इन्फॉर्म डिसीजन लेने पे मदद करिए एंड जहाँ पे रिस्क को आइडेंटिफाई करिए और खुद को समझिए। ये वीडियो एडुकेशनल पर्पज़ के लिए जहाँ पे मैं अपने सेटअप से आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि बाजार में निवेशों में जोखिम है, आप अपने वित्तीय सलाहकार से बिना राय मशवरा किए कोई भी ट्रेड ना ले, ठीक है। तो this is Vikas signing off for today, thank you very much दोस्तों।